दोस्तों आज हम बात करने वाले ओक्शन के बारे में जैसे कि आप दोस्तों दोस्तों जैसे कि दो नहीं बज़े हैं दोबजे के बाद यहाँ झाट हो जाएगा auction से पहले यहां 2 बजे से पहले यहां आपको कोई भी list यहां नजर नहीं आई ही दोस्तों जैसे ही 2 बजेंगे उसके बाद आपको एक यहां list नजर आने लगेगी number of stock की तो चलिए दोस्तों 2 बजे के बाद आते हैं फिर हम इसे detail में समझेंगे दोस्तों यहां हम आये हैं 2 बजे के बाद तो आप यहां देख सकते हैं कि auction में दोस्तों एक list नजर आ रही है जिसमें number of shares यहां नजर आ रहे हैं basically दोस्तों यह मेरे portfolio में share है जो भी eligible share है वो यहां नजर आ रहे है जैसे ICIC bank, TCR, Trident और Wipro ठीक है तो यह number of shares है हम मैं इन में से किसी भी share को यह auction में sale कर सकता हूँ अगर हम ICIC bank को देखें तो आप यहां देख सकते हैं मैं इस पर click करता हूँ तो आप यहां देख पाएंगे कि यह देखिए तो आपको यह sellers नजर आएंगे खाली क्योंकि हम खाली sale कर रहे हैं बाव पर वेचना चाहता हूँ तो जैसे 3520 पर तो मैं अपना 3520 का order भी यहां place कर सकता हूँ गर मैं 3510 पर चाहता हूँ तो 3510 का भी मैं रख सकता हूँ तो आप यहां देख सकते हैं आउक्षें हैं दोस्तों यहां जितने भी आ रहे हैं वह इसलिए नजर आ रहे हैं क्योंकि शॉट डिलीवरी हूई टीसी एस और आप अपने इसमें देखिएंगे जो भी पॉर्टफोलियो में आपके share है वही share दोस्तों यहां नजर आएंग वही share आपको यहां दिखाई देंगे और इनकी quantity भी दोस्तों दिखाई देगी जितनी आप यहां sale कर सकते हैं ठीक है और यहां लिखा भी है eligible quantity यह देख रहे है eligible quantity है तो आप इससे ज़्यादा quantity sale नहीं कर सकते है minimum quantity यही है और maximum यही है तो दोस्तों यह share आपके portfolio में को sale कर देते हैं auction में तो यह हमारे portfolio से गयब हो जाते है ठीक है तो दोस्तों क्यों होता है यह ऐसा auction broker के क्यों करना पड़ता है उसका हम reason यह जान लेते हैं तो जैसा कि एक normal process है कि हम जब भी share market में किसी भी share को सबसे पहले हम buy करते हैं और उसे sale करते हैं buy कप करते हैं कम price पे करते हैं तो यह वह हमारे portfolio से निकल जाता है ठीक है यह complete process होता है then एक process और होता है intraday की बात करते हैं intraday में दोस्तों हम इसका उल्टा भी कर सकते हैं उल्टा मतलब अगर हमारे पास कोई share नहीं भी है तब भी हम उसे पहले sale कर सकते हैं और same day उसे हम बाद में buy कर सकते हैं जाने लगा 100 रुपे पर हमने sale किया था और 120 पहुंच गया 120 के बाद उसमें circuit लग गया कुछ circuit वाले share होते हैं जैसे अदानी ग्रीन अदानी पावर और भी कुछ-कुछ share जिसमें कम liquidity होती है बट अगर हमने उसे short sale किया है तो उसमें circuit लग जाता है लिमिट के बाद जैसे circuit होने है तो अगर circuit लग गया तो दोस्तों उस case में क्या होगा कि आप उसे को sale नहीं कर सकते बाद नहीं कर सकते जिसा अगर आप में short sale किया है सेल कर दिया है short sale नीचे के भाव पर बट ऊपर जाके उसमें circuit लग जाएगा circuit लगने के बाद आप उसे बाय नहीं कर पाई क्योंकि आपने यहां sale किया हुआ है कोई खली बायर होंगे उसमें तो उस case में क्या होता कि आप same day उस sale को बाय नहीं कर पाते तो क्या होता है कि व ठीक है वह जाती है short delivery short delivery मतलब आप share को आपने sale तो कर दिया बट आप उसकी delivery नहीं दे पाए तो उस case में क्या होता है जो broker होता है ना फिर वह auction करता है auction करता है और किसी दूसरे से share वह buy कर लेता है कि आपने share को sale किया था जब आपने पहले sale किया तो किसी ने buy किया होगा ठ बट वह share आपके पास थे ही नहीं बाद में आप delivery नहीं दे पाए तो उस buyer को आपको देने होगे ना तो broker उस case में किसी और से share को buy करके उस जिसने उसको buy किया था पहले उनको देता है तो इस case में क्या है कि वह auction कराता है और auction में दोस्तों वह ज्यादा price पर लेता है तो ज् काफी amount का loss उसे हो जाता है जिसने short sale का है तो short sale जो होता है दोस्तों काफी अगर आपको फस गए है short delivery हो गई है तो उस case में आपको ज्यादा loss होता है तो short delivery के case में auction करना होता है तो अगर auction में आप हिस्सा लेना चाहते हैं तो आप यहां अगर आपका 0-0 account है तो आप simply इस करीके से यहां पर उसमें हिस्सा ले सकते हैं और उन शेयर को sale कर सकते हैं तो दोस्तों आज की वीडियो में यही था कि auction में हम किस टाइम शेयर को sale कर सकते हैं और उसमें कैसे भागीदारी ले सकते हैं तो आई होप दोस्तों आपको वीडियो अच्छ लेगे और आपको काम दोस्तों वीडियो चली कि तुसे लाइक करने ना भूले अगर चैनल पर पहली बढ़ा है तुसे सब्सक्राइब कर सकते आज यूदू करने धन्ना हुआ